अज मैं आपके लिए एक बॉर्ण बेबी का स्वेटर का पैटर्न लेके आए हूँ यह जीरो टू वन मन्थ या के बच्चे का ही स्वेटर है यह पूरा एक पार्ट में पूरा इसको मैंने बनाया है और इसमें शू के लिए मैंने यह आगे फ्रेंट पार्ट में पूम पूम लगाए हैं तो फ्रेंट्स चलिए देखते हैं कि हमको यह स्वेटर कैसे बनाना है यह पूरा देखिए स्वॉटर एक पार्यट में बणा रहे हैं इसलिए इसमें मैंने इसकी स्टार्टिंग ऐंटी टूपंदon सरी यह एक साथ एकटी टूपंद है औरbung मैंने दो सलाई और ऐहां रहला कर बार्डर बनाया और फिर यह इसमें केबल पैटरन डाला double one से cable pattern डाला हुआ है इसका वीडियो मैं आलड़े पहले डाल चुकी हूँ तो description box में इसका link मैंने डाला है और ये उपर side में भी इसका link उपर दिख रहा है right side में आप उससे भी देखके ये cable कैसे बनानी है ये बना सकते हैं इसके बाद इतना बनाने के बाद तो इसमें 82 फंदे हैं तो इसको तीन पार्ट में एक पार्ट में हमारे इसमें 16 फंदे के बाद हम इसमें पट्टी बनाएंगे थोड़ा उसके बाद इसके पार्ट डिवाइड होंगे तो देखिए 2 फंदे तो हमारे उल्टे चले फिर ये जैसे हमारे बिनाई में चल रहे हैं फंदे केबिल के बाद हमको ये छे सीधे और दो उल्टे बनाने हैं चार पांच इछे सीधे हो गए और ये दो और तीन तीन उल्टे छे तिन नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा पंद्रा और ये कि सोला फंदे ये एक मारे उल्टा हो गया इसके बाद हम यहां से आठ फंदे उल्टे बिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ फिर आठ के बाद जो भी हमारे फंद्रा बिनाई के आ रहे हैं से हमारे इसमें उल्टे बिनाई के आ रहे हैं तो मैंने ये उल्टे बिने बाकी सीधे, बाकी बिनाई के अकॉर्डिंग और इस साइट से भी सोला के बाद आठ फंदे हम उल्टे बिनेंगे तो इसी तरीके से हमको ये सीधी रो पूरी कंप्लीट करनी है ये हम इसलिए यहां पर इस उल्टे फंदे बिनने की हम यहां से पत्ती बनाएंगे और इसी के साथ ही यहां पर पार्ट करने हैं आगे का पार्ट अलग पीछे का पार्ट अलग करेंगे तो इसलिए बाहा का आर्म होल का यहां से को डिवाइट कर रहे हैं तो पूरी फॉनने के बाद फिर हम यह 8 फंदे उल्टे बिनने हैं यहां से इसी तरीके से हम इसको बनाएंगे फिर आगे यह हम 8 फंदे उल्टे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, तीन, छे, नो, बारा, सोला, एक सत्रा एक और अभी इसमें बिनना है और एक यह उल्टा और हो गया, टोटल 8 उल्टे हो गया और बाकी के हमारे यह जैसे हमारी बिनाई के एक ओर्डिंग चल रहे हैं हमारे 6 सीधे और तीन उल्टे से सीधी रो और उल्टी सिलाई हमारी पूरी उल्टी बिननी है है ऐसे हमको यह पूरा कम्प्लीट करना है दो सलाईयां हम इसके ऐसे बिनेंगे एक तो हमारी यह चल रही है और इसके बाद वाली सीधी और उल्टी भी ऐसी बिनेंगे बीच में आठ उल्टे जो डाले हैं इनको हमें ऐसी बिनना है यह सलाई हमने कम्प्लीट की फिर हम उल्टी सलाई पूरी उल्टी बिनेंगे यह उल्टी सलाई में पूरी उल्टी बिनी जाएगी सीधी सलाई में फिर ऐसे यहां पर आठ उल्टे बिनेंगे फिर उल्टी सलाई दो सलाईयां बिनने के बाद तीस्री सलाई पर जब आएंग हो अगर कि दिखे समें हमारी टोंटल 123 4 4 मुल्टी रोस पर दूसरा कलर लगाते यह से नीचे इस में समें दिख रहा होगा हम द्धू होने पर हम दूसरा कलर लगाते हैं तो हमारा चार यह इसमें उल्टी रोज हो गएंगे, इसके बाद हम उल्टी स्लाई हमारी चल रही है तो उल्टी स्लाई में आने पर यह जो चार हमने बीच में, जो हमने यहाँ पे बारा फंदे उल्टे कर रखे थे 9, 10, 11, 12, 13 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 से इसके बाद इसमें से यहां से फंदे कहता देंगे यहीं से चुकिए अब हमको इसका पार्ट करने हैं उसलिए इसको इसको सब्सक्राइब फोड़ करेंगे कि यह मारा हो गया थीन और यह मारा हो गया चार चार हमारे इसमें घट गये और यह हम चार उल्टे विन लेंगे तीन बिनेंगे एक तो मारा हो गया और पूरी रो हमारी यह बाकि उल्टी चलेगी तो यहीं से इसमें इसके पार्ट आगे का और पीछे का सारे पार्ट अलग-अलग हो जाएंगे तो इसको इसलिए हमने हाँ पर आठ फंदे खट्टे घटा दिए कि आगे के बाहां और पीछे का दोनों का हिस्स्या अल और सीधी सिलाई में आने पर दो फंदे हमारे यह पट्टी के हो गए उल्टे और यहीं पर हम गला भी एक साथ इसके घटाना है तो एक फंदा हम गले का घटाएंगे चुकि हमको ब्लैक कलर लगाना है इसलिए हम अब इसमें ब्लैक कलर से इसको बनाएंगे पूरा पूरी डो हमारी यह सीधी चलेगी जहां तक हमारे फंदे हमने घटा दी है वहां तक हमको सीधे बिनना है यह सिलाई तो सीधी चलती उसके बाद वाली सिलाई में हमारे फंदे पल्टे जाते हैं जो केबिल के होते हैं इसलिए हम इसको पूरा सीधा ही बिनेंगे लास्ट के इसमें जो चार फंदे हमारे उल्टे रहेंगे वो हम इसमें हमारा जो green कलर है जिससे हम इसका वो base हमने उसको रखा है जो नीचे का बाडर बनाया है उससे रखेंगे क्योंकि वो हमारी पट्ती की फंदे चलेंगे उस साइट से हमारी अभी यह अरे सॉरी यह 4 फंदे हमारे जोई उल्टे आये last के 4 फंदे इसमें हम next color अपना वो लगाएंगे उन लगाएंगे दूसरा उनका गोला यह से attach करेंगे इसमें यह हम इसको पट्टी बनाएंगे, एक, दो, तीन, और यह चार, यह हमारा एक पार्ट इस सिलाई पे हो गया, यह हमारा बैक पार्ट हो गया, यहीं से सिलाई को टर्न कराएंगे, और इसको बिनेंगे, यह साइट के पंदे, जो हमारे रहेंगे, यह हम ऐसे ही बिनेंगे, उल्टे मतलब जब भी बिनेंगे, तो यह हमारा ग्रीन कलर से ही बनेगा, और बाकी हम यह ब्लैक से बनाएंगे, इस साइट के पंदे, और जो गले का शेप है, यह हम हर सिलाई में एक-एक घटाएंगे, और उपर जाने पे तोड़ा डिस्टेंस कम करके, बीच में दो सिलाईयों का गैप करके, तब एक-एक पंदा घटाएंगे, यह देखिए, अब सीधी सिलाई आ गई, सीधी सिलाई में फिर हम एक फंदा यहां पर गले का घटाएंगे, और यह अपनी बिनाई जैसे हमारी यह चल रही है, वैसे बनाएंगे, यह देखिए, इसमें हमने इस साइट का पार्ट इसमें बना रखा है, यह पूरा ऐसे घटाते हमारा यह ऐसे वी शेप में आ गया, और यह हमारी इसमें बाहा बन गई, तो हमारा इसमें टोटल नीचे जो हमारी उल्टी धारियां यहां से हम गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, पंदा, साथ, और अठारा, यह तो टोटल हमने यहां से गिनिये, दारियां तो पिल्कुल आपका सही सही बनके आएगा, अठारा दारियां तक हमने इसको बिना, और उपर हमारे फंदे, चार तो पत्टी के हो गए, दो, इस साइट के हो गए, चार, तो, छे, आठ, दस, औ हमारा महा दक हमने एक-एक फंदा कटा, फिर एक-एक हर तीसरी सलाई पे, एक-एक बन खटाते वे, उपर तक आए, तो यह पार्ट हमारा जैसे आगे का तयार हो गया है, इसी तरीके से हमको पीछे का पार्ट, साइट का दूसरा पार्ट, तयार करना है, यह देखिए, यह में आएगा ये ऐसे आधा इसमें back part में चलागे आधा front तो हमारा है ऐसे बन के आदाता है ये part और ये part ईस तरीके समने इसको बनाया है इसी तरीके सब इसको complete करेंगे एक एक फंदाग ठाएंगे ये ब्लैक में जहां तक back sag-rogic is 3-3 slipper एक घटाते हुए इसको उपर तक बनाईंगा आ Isabya कि ध की इसमें मैंने सारा पूरा और इसका सारे पार्ट को तयार कर लिया यह दिपर यह इसका एक पार्ट दूसरा फ्रेंड पार्ट है तो इसारे पार्ट में बटा और ऐसे इसमें partition होके सारे parts इसमें अलग-अलग हो गए और अब इसको हम ऐसे यहाँ पे इसके shoulders का को joint कर देंगे ऐसे इसके shoulders joint करेंगे सारे parts मैंने बराबर से घटाए जैसे मैंने बताया था आपको एक part घटाए दूसरा भी इसी के recording हो गया और यह सब हो गया अब इसके हम जो है shoulder देखिए कैसे joint करने हैं तो shoulder आप बस एक part बिनके मैंने इसको pin पे ले लिया है तो इसको मैं भी सिलाई में लेती हूँ फिर इनको जोडते हैं आपस में यह ऐसे हो गया और इसको इस साइट से इसमें ऐसे attach कराएंगे एक मेरा यह फंदा और एक दूसरी सिलाई का फंदा यह बिना और एक फंदे को उतार दिया फिर यह एक बैक साइट से और एक आगिवली सिलाई से लेके इन दोनों को एक साथ बिनते हुए उतार दिया यह हमारा स्वेटर जो बना है इसमें कहीं भी आपको सिलाई करने की जरुरत नहीं पूरा हमारा एक पार्ट में बना है और यह बनाने का बहुत ही इजी तरीका है और जल्दी बनता है कम समय में बन जाता है इसके शोल्डर्स को जैसे नॉर्मल शोल्डर्स हम जोइन करते हैं मगर इसमें जैसे मैंने जो पट्टी के फंदे जनरली हम जो पट्टी के फंदे होते वो छोड़ देते हैं मगर इसमें हम पट्टी के फंदों को भी इसी में अटैच एक साथ कर देंगे और पट्टी के लिए इसमें आप जैसे बनाईए आप मैं तो इसमें भी क्रोशिय का थोड़ा वर्क करूंगी कि देखी इसमें इसके सारे फंदे यह इस पार्ट के इसमें गया अब बाकी की जो हमारे इस साइड की फंदे हैं इनको हम ऐसी बंद कर देंगे ऐसे जितने हमारे शोल्डर पर फंदे हैं उतने हमको छोड़ने हैं बाकी कहां मारा गला यह ऐसी पीछे का बंद हो जाएगा दो चार छे आठ दस बारा बारा फंदे हमको चुकी शोल्डर पर रखें इसलिए बारा फंदों तक हमें से बारा फंदे ही छोड़ने हैं बाकी के फंदे हम इसमें घटा देंगे यह देखिए यह हमारे बारा फंदे हो गए इस पर और यह वाले फंदे जो हैं इनको भी हम पिन पे ले लेते हैं उस पे ले लेते हैं पिन से यह देखिए पिन पे हैं इनको तार दिया ऐसे अब अब ये बस आप ध्यान रखिए जोड़ते से मैं गला जल्दी में आप इसको जड़ासा भी ना करिए गला जो है सामने के पार सीधे आना चाहिए और ये ऐसे बहां इस साइट पर आनी चाहिए ऐसे इसको मैंने जोड़ा और फिर ये सारे फंदे ये वाले सारे फंदे इनको भी बंद करेंगे जैसे इस साइट का शोल्डर हमने अटैच किया है कि देखी पूरा ऐसे कंप्लीट हो गया और मैंने इसमें यहां पिशो के लिए ऐसे पॉम पॉम लगाए हैं और यह फाइनल लुक हमारा इसका बनके ऐसे आता है तो फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो कैसा लगाए अगा मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा अता अपने कमेंट्स करके हमें अपने विचार जरूर बताइए और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया है तो जरूर कर दें थैंक्यू